हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। तो आप सभी को सपरिवार होली की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं एक बार फिर से आप सबके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। आज की इस वीडियो में मैंने इंग्लिश का एक MODEL PAPER तैयार किया है। इस MODEL PAPER को आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिए। इसमें मैंने इंग्लिश के सभी फॉर्मेट्स के अलग-अलग फॉर्मेट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं, जो कि सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। मैंने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हुए हैं। आप लोग इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लीजिए और इस फॉर्मेट पर आधारित सभी क्वेश्चंस को अच्छे से देख लीजिए। अन्य प्रैक्टिस सेट तैयार करते रहिए जिससे कि आपकी तैयारी होती रहे। और दोस्तों ये भाग दो है, इसके पहले मैं एक MODEL PAPER और ले चुका हूँ जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इंग्लिश का MODEL PAPER. और दोस्तों अगर आपको पीडीएफ फाइल चाहिए हो तो देखते रहिए इस वीडियो को अंत तक, मैं आपको बता दूंगा किस तरह से आपको पीडीएफ फाइल मिलेगी। इस वीडियो को अंत तक देख लीजिए, आपको सभी पीडीएफ फाइल, मेरी सभी वीडियोस की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस तरह के बटन को प्रेस करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही इसके पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे और आप हमारी सभी वीडियोस टाइम पर देखते रहें। अब शुरू करते हैं। सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग कॉपी पेन लेके बैठ जाइए और इस वीडियो को अंत तक देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखते हैं पहले क्वेश्चन से। फिल इन द ब्लैंक्स इसमें करना है आपको। इसमें आपको हेल्पिंग वर्ब भरनी है। The thief fill in the blanks run away before police came. Police के आने से पहले चोर भाग गया। तो ये आपको सेंटेंस देखना है आपको। तो ये सेंटेंस है पास्ट टेंस का सेंटेंस है, तो आप लोग इसमें देख लीजिए। हैज़ हो नहीं सकता, हैव हो नहीं सकता है, वाज लगेगा नहीं क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट में दिया हुआ है, तो यहाँ पर पास्ट परफेक्ट टेंस में लगाते हैं, यानी कि हैड होगा। The thief had run away before police came, इस तरह से बन जाएगा। ये आप लोग तैयार कर लीजिए। इसके बाद दूसरे क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। दूसरा question, the percentage of good scientist fill in the blanks very low. इसमें भी आपको हेल्पिंग वर्ब बतानी है। आर लगेगा नहीं, वर लगेगा नहीं, इज लगेगा, क्योंकि the percentage of good scientist दिया है। गुड साइंटिस्ट तो, अ, प्लूरल नंबर है, लेकिन द परसेंटेज है, तो जब, अ, ऑफ लग जाता है तो यानी कि इसके हिसाब से लिया जाता है। जो हम लोग हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं वो, अ, ऑफ के पहले के सेंटेंस के हिसाब से लिया जाता है। तो ये है सिंगुलर नंबर, तो यानी कि इसमें इज लगाया जाएगा। तो the percentage of good scientist is very low. इसके बाद थर्ड नंबर क्वेश्चन है, he builds not only a house fill in the blanks a garage. Not only के साथ हमेशा बट ऑल्सो लगाया जाता है, ये याद कर लीजिए। तो इसमें क्या हो जाएगा, he builds not only a house but also a garage. उसने केवल एक घर ही नहीं बनवाया बल्कि एक गैरेज भी बनवाया। तो ये आप लोग याद करते चलिए। इसके बाद फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, she drinks water change into passive voice. ये आपको पैसिव वॉइस में बनाना है सी ड्रिंक्स वाटर को। तो इसमें मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो ये, अ, जो, अ, प्रेडिकेट होता है water is drunk by her, ये इसका पैसिव वॉइस बन जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह का ही क्वेश्चन आएगा, ज़्यादा टफ नहीं पूछा जाएगा। आप लोग इसी तरह के क्वेश्चंस को तैयार कर लीजिए और क्वेश्चन की आप बिल्कुल भी क्वेश्चन पेपर की टेंशन ना लीजिए, आसान पेपर आएगा। आप लोग बस अपनी तैयारी करते रहिए। दोस्तों इस वीडियो में मैंने कुछ क्वेश्चन भी पूछे हैं जिन्हें वीडियो के साथ ही साथ आगे मैं बताता चलूँगा, आप लोग उनके आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे दें।
इसके बाद बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पर। I met neither Gopal fill in the blanks his mother. तो नाइदर के साथ और लगता नहीं, बट लगता नहीं, हमेशा नॉर लगाया जाता है। I met neither Gopal nor his mother. मैं ना तो गोपाल से मिला ना ही उसकी माँ से मिला। नॉर लगाया जाता, नाइदर के साथ नॉर लगाया जाता और आइदर के साथ और लगाया जाता। आइदर और नाइदर नॉर, ये दोनों याद कर लीजिए, इससे एक सेंटेंस पूछा जा सकता है। इसके बाद सिक्स नंबर क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। The chairman as well as the members fill in the blanks to blame for this misfortune. तो the chairman as well as the member is, इसमें इज लगेगा, इसमें भी फर्स्ट के हिसाब से लगाया जाता है। The chairman as well as the members is to blame for this misfortune. इसके बाद अगले सेवन नंबर क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। Unless you grease his palm he will not do your work. ये आपको सेंटेंस दे दिया गया, इस, ये इसमें अंडरलाइन की हुई है, आपको बताना है what is the meaning of underlined idiom. तो ये एक इडियम होता है ग्रीज हिज पाम्स, तो इसका मतलब होता है ब्राइब लेना, ब्राइब मतलब कि उसे रिश्वत देना। इसका मतलब क्या हो गया सेंटेंस का, unless you grease his palm he will not do your work. जब तक कि आप उसे रिश्वत नहीं देंगे तब तक वो आपका कार्य नहीं करेगा। ये इसका मतलब होता है। इस तरह के इडियम और फ्रेजेस भी आप लोग तैयार कर लीजिए, पूछा जा सकता है। इसके बाद एट नंबर क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। Our plan to go to London is in the air. इसमें आपको इन द एयर पर अंडरलाइन कर दी गई है, तो इन ये भी इडियम है, इसका आपको मतलब बताना है। तो इन द एयर का मतलब होता है अनडिसाइडेड, हवाई फायर करना यानी कि अनडिसाइडेड, कोई वो निश्चित नहीं है, अनिश्चित। तो इसका मतलब हो गया our plan to go to London is in the air, मतलब कि लंदन जाने का हमारा प्लान अनिश्चित है, कोई निश्चित नहीं है। इसका नाइन नंबर क्वेश्चन है, इसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स दिए हैं, आपको इन सिनोनिम्स को याद कर लीजिए। मैंने सभी इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स लिए और टफ सिर्फ ऐसे लिए हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा चुके हैं या पूछे जा सकते हैं, और साथ में ही अंत में एक दे दिया, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है याद करके, और इनको भी आप नोट करते चलिए। तो पहला क्या है, सोर्स। सोर्स का मतलब होता है ओरिजिन। कीन का मतलब होता है क्लेवर, चालाक। सेटल का मतलब होता है एडजस्ट। इसका एक्सक्यूज का मतलब होता है रीजन, कारण। अब इसका वाइल्ड का मतलब आपको बताना, वाइल्ड का सिनोनिम क्या होता है। सिनोनिम होता है पर्यायवाची शब्द, तो आपको वाइल्ड का सिनोनिम बताना है। इन्हें सेम सेम मीनिंग वर्ड भी कहा जा सकता है। तो एग्जाम में अगर सेम मीनिंग वर्ड आता है या सिनोनिम आता है तो दोनों एक ही चीज़ें होती हैं। इसका टेन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। Ten books of this library fill in the blanks missing. तो ten books of this library are missing, are लगेगा इसके लिए क्योंकि टेन बुक्स हैं। यहाँ मैंने आपको बताया था ऑफ के लिए फर्स्ट का लिया जाता है, ऑफ के पहले का जो वाक्य होता है वो लिया जाता है। तो टेन बुक्स हैं यानी कि ये प्लूरल नंबर है, तो इसके लिए क्या आर लगाया जाएगा यहाँ पर देख लीजिए आप लोग। अब इसके बाद इलेवन क्वेश्चन पढ़ते हैं। इलेवन क्वेश्चन में मैंने आपको कुछ एंटोनिम दिए हैं। एंटोनिम का मतलब होता है अपोजिट वर्ड, विलोम शब्द। तो गेन का क्या होता है, लूज। गेन माने पाना, लूज माने खोना। अलाउ का होता है डिनाई, अलाउ माने अलाउ का मतलब होता है किसी को स्वीकारता दे देना, अलाउ कर देना, और डिनाई का मतलब होता है मना कर देना। तो अलाउ का हो गया डिनाई। इसका नॉइस का हो गया क्वाइट। नॉइस का मतलब होता है शोरगुल, क्वाइट का मतलब होता है शांत। लैंड का, लैंड का हो गया वोरो। लैंड माने होता है देना, वोरो माने होता है लेना। इसके बाद रॉयल का आपको बताना है, ये आप, ये आपको रॉयल का अपोजिट बताना है, इंपॉर्टेंट है ये भी। और इसको रॉयल का अपोजिट आपको कमेंट बॉक्स में देना है, जरूर याद कर लीजिए इन पांचों अपोजिट को। इसके पहले मैं आपको सिनोनिम दिए, वो भी पांचों याद कर लीजिए, सभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने आप अच्छे से तैयारी करते रहें उतना आपके लिए अच्छा होगा। और इसके बाद ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। इसमें मैंने आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन दिए हैं, कुछ याद करते चलिए। और अगर आपको कोई समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, या कोई सजेशन देना है वो भी आप बता दीजिए। ये तो इसमें क्या है, ट्वेल्व नंबर है, a book written by an unknown author. इसका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन क्या होगा, a book written by an unknown author, मतलब कि ऐसी बुक जिसे कि किसी अनजान ऑथर ने लिखा हो, हमें, हमें उसका नाम नहीं पता है, तो इसे कहा जाता है एनोनिमस। एनोनिमस का मतलब होता है अनजान, जिसका कोई भी अता पता नहीं हो। याद करते चलिए, नोट करते चलिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, थर्टीन नंबर है a place where birds are kept, ऐसी जगह जहाँ पर पक्षियों को रखा जाता है तो उसे एवियरी कहा जाता है। एवियरी याद कर लीजिए आप लोग, पक्षी घर। इंपॉर्टेंट है सभी, जितना आप अच्छे से तैयारी करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। और दोस्तों अगर आपको पीडीएफ फाइल चाहिए तो उसका लिंक आपको नीचे दिया है, मैंने उसमें सभी पीडीएफ फाइल लगभग सिक्सटी सेवेंटी पीडीएफ फाइल्स हैं, आप लोग उन पीडीएफ फाइल्स को डाउनलोड कर सकते हैं। सभी पीडीएफ फाइल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैंने जितना कुछ पढ़ा है सभी पीडीएफ फाइल में दिया हुआ है और आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट नीचे गूगल ड्राइव के लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं सभी पीडीएफ फाइल। और दोस्तों साथ ही साथ आप मेरे फेसबुक ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ मैं आपके लिए डेली इंपॉर्टेंट नोट्स लाता रहता हूँ और इंपॉर्टेंट जानकारी देता रहता हूँ। और आप लोग भी अपने क्वेश्चंस एक दूसरे से पूछ सकते हैं, तो आप मेरे फेसबुक ग्रुप का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। I saw her in the bus change into interrogative sentence, मैंने उसको बस में देखा। इसको इंटरोगेटिव यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य में चेंज करना है, तो इसका प्रश्नवाचक वाक्य बनेगा did I see her in the bus, क्या मैंने उसे बस में देखा था। ये होगा इसका इंटरोगेटिव सेंटेंस। इस तरह का इंटरोगेटिव, निगेटिव या अफर्मेटिव, इस तरह के सेंटेंस आप लोग देख लीजिए, इससे भी एक नंबर का क्वेश्चन निश्चित पूछा जाएगा और आप लोग तैयारी करते रहिए। इसका दोस्तों आज का अंतिम क्वेश्चन है फिफ्टीन क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को आंसर आप लोगों को नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है, क्या है, दैट विच इज़ लॉफुल, ऐसा कुछ जो कि कानूनन हो, कानून के अंतर्गत हो, उसे क्या कहा जाता है। बिल्कुल आसान सा है, आप लोग आसानी से दे सकते हैं, मैंने इसीलिए इसकी हिंदी भी बता दी है। आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर दें और अधिक से अधिक संख्या में सभी प्रश्नों के आंसर देते रहें।
सिर्फ आपके पास दस दिन बचे हुए हैं, तो आप लोग अच्छे से तैयारी कर लीजिए। अगर आपको और भी पीडीएफ फाइल कुछ चाहिए हो तो मुझे बता दीजिए, मैं आपको सेंड करता रहूँगा और गूगल ड्राइव से सभी पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर लीजिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना ना भूलें, ज़रूर अधिक से अधिक संख्या में लाइक कर दें, जिससे कि मुझे पता चलता रहे कि मैं आपकी कैसी तैयारी करवा पा रहा हूँ। और दोस्तों अपने कमेंट करना ना भूलें, अधिक से अधिक संख्या में कमेंट करके आंसर देते रहें और जो सजेशन देना वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और इस वीडियो को अधिक से अधिक संख्या में शेयर कर दें, अपने दोस्तों के सभी ग्रुप में शेयर कर दें। इंग्लिश का MODEL PAPER बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस तरह के आप क्वेश्चन तैयार कर लीजिए। इन्हीं पंद्रह तरह के क्वेश्चन में से आपके निश्चित क्वेश्चन आ जाएंगे। तो दोस्तों और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए हमारे चैनल SAFALTA MANTRA को। Thank you दोस्तों।